हे एवरीवन, जय जगन्नाथ। स्वागत करती हूँ मेरे यूट्यूब चैनल को। Rakha Bandhan के लिए आप सभी को शुभकामनाएं। चलो आज बनाते हैं motichur laddu और bundi laddu। ये लड्डू का नाम आपके यहाँ क्या बोलते हैं मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। चलो शुरू करते हैं। इसके लिए मैं यहाँ पे 1 कप बेसन ले रही हूँ। बेसन को पहले ये स्ट्रेनर के हेल्प से छान लेंगे, जो भी लम्स रहेगा उसको निकाल लेंगे। मैं अभी स्पून के हेल्प से सारे लम्स निकाल दूंगी। आप अभी देख सकते हो बेसन पूरा फाइन हो चुका है, एक भी लम्स नहीं है इसमें। मैं यहाँ पे 1 कप पानी ले रही हूँ। पानी को थोड़ा-थोड़ा करके डालेंगे और एक पतला सा बैटर बना लेंगे। मैं यहाँ पे थ्री बाई फोर्थ कप पानी यूज़ कर ली हूँ और ये एक पतला सा बैटर भी बना चुकी हूँ। आप इसका कंसिस्टेंसी देख सकते हो कितना पतला है, पूरा ऐसा रहना चाहिए तो परफेक्ट है। मैं अभी ऐड कर रही हूँ 1 पिंच रेड food colour. आप चाहे तो इसे स्किप कर सकते हैं। इसमें डालने से क्या होता है कि कलर बहुत अच्छा आता है bundi laddu का। अच्छे से मिक्स हो चुका है। चलो अभी चाशनी बना लेते हैं। चाशनी बनाने के लिए मैं यहाँ पे हाफ कप चीनी यूज़ कर रही हूँ। कढ़ाई में डाल लेते हैं। हाफ कप चीनी के लिए हाफ कप पानी यूज़ कर रही हूँ और इसको उबाल आने के लिए छोड़ देंगे। अभी उबाल आ चुका है। ऐड कर रही हूँ 2 पिंच food colour. अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और 2 से 3 मिनट तक उबलने के लिए छोड़ देते हैं। 3 मिनट अभी हो चुका है। आपको कैसे पता चलेगा कि चाशनी हमारा परफेक्ट है? चाशनी को ऐसे हाथ में लेना, पेस्ट और ग्लू जैसा फील आ रहा हो तो चाशनी परफेक्टली डन है, इसमें तार नहीं निकलता है। चलो अभी बूंदी बना लेते हैं। बूंदी बनाने के लिए मैं यहाँ पे एक ग्रेटर यूज़ कर रही हूँ। ये सबके घर पे है। इसको ऐसे बीच में एक जगह पे स्थिर करके रखेंगे और बैटर को स्पून के हेल्प से धीरे-धीरे करके ऐड करेंगे इसके ऊपर। इसको हिलाना नहीं है। मैं बैटर ऐड करते हुए जा रही हूँ और आप देख सकते हो नीचे कैसे बूंदी बन के ऑयल में जा रहा है। गैस को मीडियम फ्लेम रखते हुए बूंदी को ऐड करना है। बूंदी अभी हमारा हो चुका है। मैं स्ट्रेनर के हेल्प से इसको निकाल रही हूँ। जो भी छोटा-छोटा बचा हुआ है ऑयल में उसको ऐसे लाडले के हेल्प से ऐसे स्ट्रेनर के ऊपर ऑयल के साथ निकाल लेंगे। सारे ऑयल वो कढ़ाई में जाएगा और बूंदी हमारा स्टेन हो जाएगा। ऐसे करते हुए सारे बूंदी निकाल चुकी हूँ। और एक तरीका बताती हूँ इजी वे का। ऐसे एक बैटर लेंगे लाडले में, आप अपने शेप में ऐसे डाल लेंगे ऑयल में। मीडियम फ्लेम में क्रिस्पी होने के लिए छोड़ देंगे। फिर अभी मैं ऐड कर चुकी हूँ और आप देख सकते हो क्रिस्पी बन चुका है 5 मिनट के बाद। इसको अभी मैं दोनों साइड से आपको दिखा रही हूँ, दोनों साइड से पक चुका है। अभी मैं निकाल रही हूँ। इसको निकाल के अभी मैं पेपर में रख रही हूँ और ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। फिर ये सारे पकोड़े ठंडा हो चुका है, इसको अभी ग्राइंड कर लेंगे। मैं अभी ग्राइंड कर चुकी हूँ, आप देख सकते हो पूरा फाइन ग्राइंड नहीं की हूँ, थोड़ा सा बड़ा बड़ा पार्टिकल रखेंगे, मैं जैसे दिखा रही हूँ वैसे करना है। अभी मैं चाशनी में ऐड कर रही हूँ चार कार्डमम ऐसे खोल के। ऐड करके दो तीन मिनट हो चुका है, अच्छे से उबाल आ चुका है। अभी मैं ऐड कर रही हूँ दोनों टाइप का जो बूंदी बनाई थी उसे। गैस का फ्लेम लो रखना है और चाशनी को बूंदी के अंदर जाने के लिए छोड़ देंगे। मैं अभी सारे बूंदी को ऐड कर चुकी हूँ और अच्छे से मिक्स कर रही हूँ। बीच बीच में ऐसे मिक्स करते हुए करना है। थोड़ा सा पानी बचा हुआ है, आप देख सकते हो। इसी टाइम ऐड कर देंगे दो टेबल स्पून Melon seeds और दो टेबल स्पून घी। Bundi लड्डू में घी डालने से इसका बहुत अच्छा सा स्मेल आता है और टेस्ट भी। आप देख सकते हो चाशनी नीचे बिल्कुल भी नहीं है, बहुत अच्छे से बूंदी ने सोक कर लिए हैं। चलो अभी ये सारे बूंदी को एक प्लेट में निकाल लेते हैं और ठंडा कर लेते हैं। बूंदी अभी थोड़ा सा गर्म है, मतलब मैं टच कर पा रही हूँ, इसी टाइम ही लड्डू को बनाना है। पूरा ठंडा नहीं करेंगे, ठंडा हो जाएगा तो लड्डू का शेप अच्छा नहीं आएगा। मैं थोड़ा सा ले रही हूँ ऐसे हाथ में मुट्ठी करके, ऐसे गोल गोल घुमाते हुए इसको राउंड वाला शेप दे देंगे। आप चाहे तो दोनों हाथ का भी यूज़ कर सकते हो। देख सकते हो कितना अच्छा सा गोल बन चुका है, हमारा लड्डू का शेप भी बन चुका है। यही प्रोसेस करते हुए मैं सारे लड्डू अभी बना चुकी हूँ। इसको गार्निश करने के लिए मैं यहाँ पे ले रही हूँ फाइनली चॉप्ड चार आलमंड और चार पिस्ता। सारे बूंदी को मैं यहाँ पे गार्निश कर चुकी हूँ। Food colour डाली हूँ तो आप देख सकते हो बूंदी का कलर कितना अच्छा आया है, कितना सुंदर दिख रहा है। Rakha Bandhan में आप ये लड्डू अपने भाई को अपने हाथ से करके खिलाइए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करते हुए जाइए।